नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में, Infonex Note 12 Pro 5G vs. Realme C33 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की, दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Note 12 Pro 5G में 6.48 इंच जबकि Realme C33 में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है, जो की सेम जैसी ही है विट की बात करें तो, Note 12 Pro 5G में 3.03 इंच जबकि Realme C33 में 2.98 इंच की विट मिलती है जो की Note 12 Pro 5G से कम है अब बात करते हैं वेट की तो, Note 12 Pro 5G में 188 ग्राम्स जबकि Realme C33 में 187 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, Note 12 Pro 5G में AMOLED जबकि Realme C33 में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है आस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइस की बात करें तो, Note 12 Pro 5G में 6.7 इंच जबकि Realme C33 में 6.5 इंच जबकि Realme C33 में 6.5 इंच जबकि Realme C33 में 6.5 इंच मिलती है स्क्रीन टू बॉड़ी रेशियो, Note 12 Pro 5G में 85.6 इंच जबकि Realme C33 में 82.6 इंच मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो, Note 12 Pro 5G में 393 इंच जबकि Realme C33 में 270 इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, Note 12 Pro 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखे में Depth Camera देखने को मिलता है और Realme C33 की बात करें तो इसमें 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखे में Depth Camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो Note 12 Pro 5G में 7 different type के features मिल जाते हैं और Realme C33 की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो दोनोव phone में single camera देखने को मिलता है, जिसमें की 4 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, Note 12 Pro 5G में Mali G57MC2 जबकि Realme C33 में Mali G57MP1 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Note 12 Pro 5G में MediaTek Dimension T810MT6833 और Realme C33 में Unisoc T612 मिलता है बात करें RAM की तो, Note 12 Pro 5G में 8GB की RAM मिलती है जबकि Realme C33 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 3GB, 4GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Note 12 Pro 5G में 126GB की storage मिलती है जबकि Realme C33 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 32GB, 64GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो, Note 12 Pro 5G में up to 2TB जबकि Realme C33 में up to 1TB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों phone में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो, दोनों phone में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो, Note 12 Pro 5G में 2 colors जबकि Realme C33 में 3 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो, Note 12 Pro 5G में एक ही variant देखने को मिलता है जो की 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 17,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें Realme C33 की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 3 GB RAM 32 GB storage के साथ 10,990 रूपीज 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 9,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं prans and cons यानि की 5 day और नुकसान की तो दोनों फोन में 7,5 day और 1 नुकसान देखने को मिलता है Any ideas? Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में Note 12 Pro 5G आगे है में कामरा में Note 12 Pro 5G आगे है प्रंट, टल्फी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Note 12 Pro 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें रेल्मी 9 Pro 5G है दुसरा Samsung Galaxy A33 5G है तीसरा Nokia G21 है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy A4 है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना